हालो फ्रेंड्स आज मैं आपकी लाई हैं एक ऐसे नास्ते की रेस्पी जो बनाने में भी बहुत साल आसान है और सिर्फ दो चीजों से मिलकर नास्ता बनके तैयार हो जाएगा देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है इतना सौफ्ट और स्पंधी नास्ता बनेगा और पोहे को हम दो यूष काल लेंगे जिससे इसमें सब्स जो भी जैरा होगी बहलेगे इसलिए पोहे को अच्छे से दोना बहुत जरूरी है कोह की मैं बहुत जण होती है तो इसको हम अच्छे से वाश कर लेंगे दो-तिन बार तो मैंने साहरा पानी निकाल लिया है और दो-तिन बार अच्छे से वाश कर लिया है अब इसको 10 में रेस्ट पर छोड़ देंगे जिससे यह पुवास फूल याए उसके बाद हम इसका यूज करेंगे तब तक ब वैस्ट कर दोनों को अच्छे से मिक्स कर दीजिये में सूजी को अप ट легко थे रेस्पर छोड़ देंग से सूजी फूल जाए उसके बाद हम इसका यूज करेंगे तो देखिए पूह हमारा फूल चुका हależy यहластि हाँ değilलो को हलकrant में यहाज मे ब्या कर रखी सब्सक्राइब को यह इसमें हम ट्रांसफर कर देते हैं अब दोना चीजों को अच्छी से मिक्स कर देते हैं जिसे एकदम डों के फॉर्म में आजाएए तो इसमिदम सौ्फ्ट डों लगजाना चाहिए आपको इसमा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है बिना पानी के यह आता गूतना है तो देखिए डो के फॉर्म में पर्फेक्ट आ गया है अब इसमें बाखी की चीज़ें एड कर देते हैं तो मैं दो हरी मिर्च ले रही हूं और थोड़ा से हरा दनिया थोड़े से करी लिए तो हरी मिर्च की गौंटिटी आप अपने एकोडिंग ले सकते हैं अब इसमें नमक डाल देंगे स्वाथ की अनुसार और आदा चम्मस काली मिर्च का पावडर क्योंकि इससे अच्छा टेस्ट आएगा तो जरूर डालिएगा और दो चम्मस ओईल इससे कि हमारी नास्ता सॉफ्ट बनेगा इसलिए अब इन सारी चीज़ों को अच्छी से मि भी नहीं लगता है देखिए हमारा डो पर्फेक्ट लग चुगा एदम सॉफ्ट डो लगा है चलिए इसकी बॉल्स बना लेते हैं तो मैं हातों में थोड़ा सा ओल लगा के छोटी-छोटी बॉल्स बना रही हूं नीवू के साइज की आप चाहें तो कोई और शेप बेसको हूं कितना आसान है बॉल बनाना फटाफट वगरा कुछ भी नहीं आता हैं तो असपने के सारे बॉल बनासाथ Нियार कर लेंगे खुन ku जिए हैं कितने च्जझटपट के तैयार हो घया है अब को छीज़ करते हैं तो मैं चलनी में स्टीम कर रही हूं अगर आपके पास उस ताइफ की चलनी है तो इस पर भी कर सक चकती है मैं इस 되지 पर फोड़ा साफ लगा देंगे जिससे अमारे नाश्ता चुपके नहीं अब सारी require को हमें इस पर रख देंगे थोड़ा से इस ठोड़ा बढ़ा होगा तो चुपके एक fleet आपके तो चुपके अब और देखिए हमारी बॉल का साइज भी थोड़ा सा बड़ा हो चुका है और ये स्टीम हो चुकी है देखिए बिल्कुल भी दिन चुपक रही है और ठंडा होने पर हम इसको निकालेंगे हमारी बॉल्स परफेक्ट बनके तयार हो गई है देखिए कितने बढ़िया सॉफ्ट बढ़िया है आपको दिख रहा होगा इसका टेक्शल वह आसानी से निगल जाती है देखिए कितनी बढ़िया में के तयार हुए चलिया विन में इस तड़का सा लगा देते हैं जिससे इनका फ्लेवर और अच्छा बढ़ जाए आप ऐसे भी इनको खा सकते हैं तो मैंने बढ़िया है चाट मसाला इसे का चटपटा नास्ता बनेगा हमारा और आदा चमच कश्मीरी लाल मिर्च जिससे देखने में अच्छा लगेगा और दो चमच नारियल का बुरादा मैंने सुखे नारियल को ग्रेट करके डाल रही हूं और इसको हलका सा रोस्ट कर लेंगे जेसे सारी चीजब हलकी सी रोस्ट हो जाएं जिससे इनका कच्छा पन है थ्लेकिको हमारा रोस्ट हो चुका है अब नहीं मैं इसमें हमें डाल देंगे और इसको अच्न लिग करती है जिससे जो भी मसाला है वो इस पर कोट हो जाए तो देखिए कोट हो चुका है अब मैं इसमें एक चोथा ही चम्मच पोहा मसाला डाल रही है इससे के और अच्छा फिलेवर आएगा आप डालना चाहिए डालिए बनना इसकेप कर सकते हैं और थोड़ा सा हरा दन्या जिससे देखने में और भी अच्छा लगे अब सारी चीज़ां को अच्छी से मिक्स कर देंगे देखे कितना बढ़िया नास्ता बनके तैयार हुए तक बढ़िया देख रहा है ना तो अच्छे से मिक्स हो चुकी है सारी चीज़ां अब इसमें थोड़ा सा लैमन का जूस भी डाल देते हैं निवो कर दो इससे देखाने में और भी टेसी लगेंगी तो मैंना आदा बनके तैयार हो गया यह कितना बढ़िया दिख रहा है चलिए इसको सर्व करते हैं तो आपको यह रस्पी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएए अगर आपको यह रस्पी थोड़ी से भी अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आग करिएगा थोड़ा सा थैंक यू